हेलो स्टूडेंट्स, मैं मेरे पिछले वीडियो में आपको डिस्कस कर रहा था कॉनकेव convex lens में कैसे इमेज फॉर्मेशन होता है। अभी मैं डिस्कस करूंगा concave lens में कैसे इमेज फॉर्मेशन होता है। तो ये है एक convex lens. Okay, so convex lens का ये होता है ऑप्टिकल सेंटर, ये है प्रिंसिपल एक्सिस। ओके, सो हमने पहले जाना था कि convex lens में focal point one F one left में होता है, लेकिन concave lens में उल्टा होता है। concave lens में एफ वन राइट पे होता है, ओके, और एफ टू लेफ्ट में होता है। तो एफ वन एफ टू में क्या होता है? ओके, जब एफ वन वही होता है जब कोई रे यह आता है concave lens में गिरता है और रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाता है। तो ये जो डाइवर्ज होके लेंस में, में आता है, तो यहाँ पे मैंने पहले डिस्कस कर रहा था एफ वन और एफ टू के बारे में concave lens का। ओके, ये है एफ वन, एफ वन में ये है इंसिडेंट रे ऐसे अलग-अलग डायरेक्शन से आता है और रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाता है। तो जो incident ray appear to meet at F one, so ये एफ वन है जो राइट साइड में है और ये एफ टू है जहाँ पैरेलल रेज आता है as a incident ray, refraction के बाद डाइवर्ज होता जा, जाता है। तो ये रिफ्रैक्टेड रे को हम अगर पीछे की तरफ खींच दें तो ये एफ टू बनता है। तो एफ टू लेफ्ट में, एफ वन राइट में होता है concave lens में। सो यहाँ पे भी हम एफ, एफ वन राइट में, एफ टू लेफ्ट में ड्रॉ किया। सो अभी हम एक ऑब्जेक्ट लेते हैं concave lens में, जो इमेज है एट ऑब्जेक्ट है at infinity distance. Okay, so infinity distance में एक ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे कैसे इमेज बनेगा, एक रे ऐसे आया, ओके, सो ये ऐसे डाइवर्ज होके ऐसे जाएगा रिफ्रैक्टेड रे, ये इंसिडेंट रे, और एक रे ऐसे आएगा और डाइवर्ज होके ऐसे जाएगा। ओके, सो फाइनली इमेज कहाँ बनेगा, इमेज तो ये बन नहीं सकता क्योंकि ये मीट, मीट नहीं करेगा रिफ्रैक्टेड रे किसी भी तरह एक दूसरे से, क्योंकि ये डाइवर्ज हो रहा है। तो ये कैसे इमेज बनेगा, इस, इस रे को हम अगर पीछे की तरफ खींच देंगे तो एफ टू में इमेज बनेगा। ओके, सो ऑब्जेक्ट क्या है केस वन में, Object, object at infinity, okay, infinity है तो कहाँ इमेज बन रहा है? इमेज बनेगा image at F two. Okay, second case में कहा ये क्या है? Highly diminished, highly diminished image बनेगा। ओके, थर्ड ये वर्चुअल इमेज बनेगा क्योंकि एक्चुअली इमिट नहीं कर रहा है रेज, सो ये वर्चुअल इमेज है और ये इरेक्ट इमेज बनेगा। ओके, सो ये जब ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी से ये आ रहा है, ये पॉइंट टू एफ टू है, यहाँ पे भी ये पॉइंट टू एफ वन है। ओके, सो ये ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी में नेचर ऑफ इमेज है। तो सेकेंड केस में क्या है, अभी object beyond two F two, okay, object beyond two F two, तो इस केस में कैसे इमेज बनेगा? Let's draw it. ये कॉन्वेक concave lens है, ओके, ये concave lens के लेंस में कॉनकेव, ये भी concave lens में है। सो ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये एफ टू है, ये टू एफ टू है, ये एफ वन है राइट साइड में, ये टू एफ वन है। ओके, सो अभी इमेज को हम, ऑब्जेक्ट को हम टू एफ टू के बियॉन्ड में रखते हैं, ठीक है। तो इसमें कैसे बनेगा, इसके केस में भी ये पैरेलल रे जा रहा है, इसके बाद ये डाइवर्ज हो रहा है, ओके, ये डाइवर्ज हो रहा है और एक रे आया ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है, ऑप्टिकल सेंटर से वो सीधा जाएगा, ओके, ऑप्टिकल सेंटर से जो रे जाएगा ये ऐसे जाएगा, ये इंसिडेंट रे ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये दो रे तो मिल नहीं रहा है क्योंकि वो डाइवर्ज है, ये एक इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये रे इस डायरेक्शन में जा रहा है। तो इमेज कैसे बनेगा, इसको हम अगर पीछे तरफ खींच देंगे तो ये एफ टू में आए मीट करेगा और यहाँ पे ये इमेज बनेगा। ओके, ये इमेज है, छोटा सा इमेज बनेगा, ये ऑप्टिकल सेंटर और एफ टू के बीच में बनेगा। तो ये कहाँ बन रहा है, object beyond two F two है, तो ये Same side, same side में बनेगा, लेकिन, अ, within F two, okay, within F two, within F two बनेगा। तो ये कब होगा, जब ये टू एफ टू के बियॉन्ड में ऑब-, ऑब्जेक्ट होगा, तो इमेज बनेगा ऑप्टिकल सेंटर और एफ टू इसके बीच में। ओके, और ये नेचर क्या होगा इसका, डिमिनिश्ड होगा, ये ऑब्जेक्ट से छोटा होगा। ओके, पहले केस में क्या था, हाईली डिमिनिश्ड, इस केस में क्या है, डिमिनिश्ड, और ये वर्चुअल इमेज है। ओके, क्योंकि एक्चुअली रेज मीट नहीं कर रहा है, और ये इरेक्ट इमेज है। सो ये दो कैरेक्टरिस्टिक, तीन चार कैरेक्टरिस्टिक्स है जब टू एफ टू में से डिस्टेंस में रहता है, ज़्यादा बियॉन्ड टू एफ टू से ये ऑब्जेक्ट रहता है। अभी और एक केस है, ये concave lens है, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये एफ टू है, ये टू एफ टू है, ये एफ वन है, ये two F one. Okay, so image हम सोचे ऑब्जेक्ट अभी टू एफ टू और एफ टू के बीच में, object F two and between F two and two F two. So अब कहाँ हो, कैसे होगा, यहाँ पे एक पैरेलल रे ऐसे आएगा, इसके बाद ये ऐसे जाएगा। ओके, डाइवर्ज हो रहा है, एक ऑप्टिकल सेंटर से भी ऐसे जा रहा है, तो ये तो मीट नहीं करेगा, तो ये कहाँ बनेगा, इसको अगर पीछे खींच दिए जाए तो ये भी यहाँ पे इमेज बनेगा। यहाँ पे भी इमेज कहाँ बनेगा, same side. Okay, same side within F two, similar as the previous case. Okay, between optical centre और एफ टू के बीच में बनेगा। और दूसरा है ये, ये भी डिमिनिश्ड है, सारे सेम। ओके, थर्ड केस में ये वर्चुअल है और ये, ये भी इरेक्ट है। ओके, सो अगर object F two and two F two के बीच में रहा तो ये ऐसा image, nature of the image होगा। ओके, सो ये तीनों केस है concave lens के टाइम कैसे इमेज होगा। अभी हम जानते हैं Lens फार्मूला है, तो lens फार्मूला क्या है? Lens फार्मूला ये अगर ये convex lens या कोई भी लेंस, concave lens भी ले सकते हैं। यहाँ पे हम लेते हैं एफ वन, ये टू एफ वन और ये एफ टू, ये टू एफ टू। ओके, सोचिए ऑब्जेक्ट एक पर्टिकुलर डिस्टेंस में है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑप्टिकल सेंटर है, ऑप्टिकल सेंटर से जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है इसको हम यू बोलते हैं। ओके, तो इसका इमेज कैसे बनेगा? पैरेलल रे ऐसे गया, ऐसे गया। ओके, ये टू एफ टू के बाद में बनेगा। सो ये जो डिस्टेंस है ऑप्टिकल सेंटर से इमेज का जो डिस्टेंस है इसको डिनोट करते हैं स्मॉल we से। सो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है यू से डिनोट करते हैं और इमेज डिस्टेंस को हम स्मॉल we से डिनोट करते हैं। और ये जो ऑप्टिकल सेंटर से जो फोकल सेकेंड फोकल पॉइंट लेते हैं इसको हम स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं। ये बोलता है फोकल लेंथ। तो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया स्मॉल you, भी हो गया इमेज डिस्टेंस और स्मॉल एफ हो गया फोकल लेंथ। यहाँ पे focal length actually F two को माना जाता है, ना कि एफ वन को। ओके, तो एक्चुअली एफ टू को केस एफ टू को एक्चुअली फोकल लेंथ माना जाता है। ओके, एफ वन भी फोकल लेंथ है, ये फोकल पॉइंट वन है, ये फोकल पॉइंट टू है, लेकिन इस केस में F two actually focal length consider किया जाता है। ओके, सो अगर हम convex lens के केस में हम किसी के फोकल लेंथ लेते हैं तो राइट साइड वाला फोकल लेंथ को कंसीडर किया जाता है, जो कि F two focal point F two है, उसके रेस्पेक्ट में जो फोकल लेंथ आता है उसको कंसीडर किया जाता है। अभी आता है साइन कन्वेंशन। जैसे हमने मिरर में भी पढ़ा था तो लेंस में भी सेम ऐसे ही फॉलो किया जाता है। ये अगर लेंस है तो ओके, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, तो यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। इस पॉइंट का ऑप्टिकल सेंटर से जो राइट साइड में है ये पॉजिटिव लिया जाता है, जो कि इंसिडेंट रे का डायरेक्शन है। ओके, इंसिडेंट रे ऐसे जा रहा है, ये इंसिडेंट रे का डायरेक्शन ये है, ये इंसिडेंट रे का डायरेक्शन है। ओके, सो इस साइड में अगर ऑप्टिकल सेंटर से हम रा-, राइट साइड में जाते हैं तो ये पॉजिटिव है। सो ऑप्टिकल सेंटर से हम लेफ्ट साइड में जाते हैं तो ये नेगेटिव है। ओके, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये ऑप्टिकल सेंटर है। तो ऑप्टिकल सेंटर से हम राइट साइड में जाते हैं तो पॉजिटिव डायरेक्शन है, जो कि इंसिडेंट रे का डायरेक्शन है। अगर लेफ्ट साइड में जाते हैं तो नेगेटिव डायरेक्शन है। ओके, और अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ जाते हैं तो पॉजिटिव पॉजिटिव है, अपवर्ड में ये पॉजिटिव है। और प्रिंसिपल एक्सिस के हम अगर हम नीचे जाते हैं तो ये नेगेटिव है। ओके, ये नेगेटिव है। और प्रिंसिपल एक्सिस से हम ऊपर जाते हैं तो पॉजिटिव है। सो ऑप्टिकल सेंटर से left negative, right positive, principal axis के अपवर्ड पॉजिटिव, प्रिंसिपल एक्सिस के डाउनवर्ड नेगेटिव। ओके, सो ये साइन कन्वेंशन फॉलो किया जाता है। इससे हम क्लियरली बता सकते हैं कि इसमें इमेज, जैसे यहाँ पे इमेज जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव है तो you negative है क्योंकि ये लेफ्ट साइड में है ऑप्टिकल सेंटर के, और फोकल लेंथ राइट साइड में है तो फोकल लेंथ पॉजिटिव है। ओके, और इमेज डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस, ये इमेज भी राइट साइड में है। ओके, लेंस के राइट साइड में, तो इमेज भी पॉजिटिव है। ओके, सो इस पॉइंट का हम अगर राइट साइड में जाते हैं तो पॉजिटिव है, इस पॉइंट का हम अगर लेफ्ट साइड में जाते हैं, डिस्टेंस मेजर करते हैं तो नेगेटिव है। ओके, सो यहाँ से हम क्लियरली बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव है, फोकल लेंथ पॉजिटिव है, इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव है। ओके, और सिमिलरली यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट का साइज होता है, ये ऑब्जेक्ट साइज है, ऑब्जेक्ट साइज को हम ओ से डिनोट करते हैं, ओ। ओके, तो ऑब्जेक्ट साइज प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड है तो ये ऑब्जेक्ट साइज पॉजिटिव है, ऑब्जेक्ट साइज पॉजिटिव है। Okay, positive O, object size positive है। और ये इमेज है, इमेज देखिए प्रिंसिपल एक्सिस के डाउनवर्ड है। ओके, सो इमेज साइज को हम आई से, कैपिटल I से डिनोट करते हैं, तो इमेज साइज ये नेगेटिव है, क्योंकि ये प्रिंसिपल एक्सिस से डाउनवर्ड है। सो ये साइन कन्वेंशन है, प्रिंसिपल एक्सिस से डाउनवर्ड नेगेटिव और प्रिंसिपल एक्सिस से अपवर्ड पॉजिटिव, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर से राइट पॉजिटिव, ऑप्टिकल सेंटर के left negative. So minus U minus है फोकल लेंथ, यहाँ पे focal length actually F two से लिया जाता है, not F one. Okay, F two को फोकल पॉइंट एक्चुअली कंसीडर किया गया, गया है, ओके, एफ वन को नहीं। तो यहाँ पे फोकल लेंथ राइट साइड में है ऑप्टिकल सेंटर के, तो ये पॉजिटिव है, और इमेज भी राइट साइड में है तो इमेज पॉजिटिव है। ओके, सो ये है sign convention. Thank you. So concave lens के केस में क्या होगा साइन कन्वेंशन? ये concave lens है, concave lens का एफ टू लेफ्ट में होता है। ओके, सो अगर इमेज सोचिए, यहाँ इमेज है, ओके, सो ये ऑप्टिकल सेंटर है, सो ये जो डिस्टेंस है इमेज डिस्ट ऑब्जेक्ट नहीं, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है तो ये यू है। ओके, सो इसके केस में एक्चुअली कैसे इमेज बनता है, यहाँ पे एक रे जाता है, ये ऐसे बनता है। ओके, एक ऑप्टिकल सेंटर से जाता है, इसको हम पीछे की तरह एक्सटेंड करते हैं तो ये इमेज है। ओके, सो यहाँ पे एक्चुअली इमेज ये है, सो इमेज डिस्टेंस भी लेफ्ट में है, और यहाँ पे फोकल लेंथ ये एफ वन राइट साइड में है, एफ टू लेफ्ट साइड में है, तो ये फोकल लेंथ भी, ये फोकल लेंथ है ऑप्टिकल सेंटर से एफ टू का जो डिस्टेंस है ये एफ है। सो यहाँ पे हम क्लियरली बता सकते हैं कि एफ फोकल लेंथ नेगेटिव है। ओके, क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से हम जानते हैं कि ये लेफ्ट साइड में नेगेटिव है, नेगेटिव है और राइट साइड में पॉजिटिव है। सो यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी नेगेटिव है, ओके, इमेज डिस्टेंस भी नेगेटिव है और फोकल लेंथ भी नेगेटिव है concave lens के केस में। ओके, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट साइज भी पॉजिटिव है और इमेज साइज भी पॉजिटिव है, इमेज साइज भी पॉजिटिव है, ऑब्जेक्ट साइज भी पॉजिटिव है, इमेज साइज भी पॉजिटिव है, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर पॉजिटिव है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे नेगेटिव है। ओके, सो यहाँ पे फोकल लेंथ नेगेटिव है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी नेगेटिव है जो कि यू है, और इमेज डिस्टेंस भी नेगेटिव है।
ओके, यहाँ पे इमेज है तो ये image distance optical centre to image, ये, ये इमेज है, ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये ऑब्जेक्ट है। सो यू यहाँ से यहाँ तक यू है optical centre to object distance. Okay, so ये concave lens के केस में होता है। अभी आता है लेंस फार्मूला। लेंस फार्मूला बताता है object distance and image distance and focal length का रिलेशनशिप है, जो कि ये है। ओके, ये लेंस फार्मूला है। ओके, सो अभी हम इससे अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस या इमेज डिस्टेंस दिया हुआ है तो हम फोकल लेंथ निकाल सकते हैं, या ऑब्जेक्ट डिस्टेंस या फोकल लेंथ दिया हुआ है तो इमेज डिस्टेंस नि-, निकाल सकते हैं। ओके, तो सपोज हम कोई प्रॉब्लम, ये convex lens है इसका, ओके, इसका फोकल लेंथ सोचिए ये एफ है, ये एफ टू है, ये एफ वन है, तो फोकल लेंथ दिया हुआ है twenty centimetre. Okay, focal length दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट सपोज ऑब्जेक्ट है F one and two F one के बीच में, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है u equal to thirty centimetre. Okay, so हमको पता करना है v क्या है, v पता करना है। ओके, सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है जो ऑप्टिकल सेंटर से है, या ये ऑप्टिकल सेंटर है। ओके, सो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है u, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है u, u और फोकल लेंथ f है। तो यहाँ पे हम क्लियरली बता सकते हैं कि ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड में है ऑप्टिकल सेंटर के। ओके, सो ऑब्जेक्ट नेगेटिव है माइनस थर्टी और focal, focal length right side में, एफ टू राइट साइड में है, तो फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है convex lens में। सो हमको अभी इमेज कहा है, मतलब भी, भी पता करना है, तो हम लेंस फार्मूला से निकाल सकते हैं one by V minus one by equal to one by F. अभी वन बाई we हमको पता नहीं है, वन बाई यू, यू है माइनस थर्टी, ओके, और एफ है positive. Okay, so minus one by V equal to one, one by V plus minus minus plus हो गया, one by thirty equal to one by F दिया हुआ है twenty, okay twenty. So finally One by V equal to one by twenty minus one by thirty equal to sixty three by two. Okay, three by two है equal to one by sixty. So V equal to plus sixty है। सो यहाँ पे अगर हम ड्रॉ करें इसको, ये कैसे बनेगा? अगर हम ये ड्रॉ करें, ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे से एक रे ऐसे निकल रहा है, ओके, और एक रे ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है। सो ये ऐसे बनेगा। सो ये एफ टू है, ये टू एफ टू है। एफ टू कितना आया था? सो ये है इमेज, ओके, ये है इमेज। सो इमेज डिस्टेंस कितना आया? Sixty, sixty centimetre. So image distance positive है। सो यहाँ से ये है image distance, okay, image distance positive है। सो इमेज डिस्टेंस आया प्लस सिक्सटी। सो ये सिक्सटी सेंटीमीटर है। यू है नेगेटिव और एफ है पॉजिटिव, फोकल लेंथ है पॉजिटिव, ओके। सो ऐसे हम अगर ये इमेज डिस्टेंस निकाल सकते हैं। सपोज अभी एक और प्रॉब्लम है जिसमें आपको ऑब्जेक्ट साइज दिया हुआ है, ओके। ऑब्जेक्ट साइज सोचो थ्री सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट साइज है, ओके। हमको निकालना है इमेज साइज, ओके। अभी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है सपोज, अ, थर्टी सेंटीमीटर, ओके। अ, फोकल लेंथ दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर, ओके। सो बोला गया भी कितना है एंड इमेज साइज कितना है। सो अभी अगर हम इसको ड्रॉ करें तो कैसे होगा? ये ऑप्टिकल सेंटर है, फोकल लेंथ है, तो फोकल लेंथ क्या होता है इसमें राइट साइड में होता है, ठीक है। सो ये फोकल लेंथ है, ये एफ है। सो फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा, फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा और ऑब्जेक्ट ओके, ये एफ वन है, ये एफ टू है, ये टू एफ टू है, ये टू एफ वन, ये एफ वन है, ये टू एफ वन है। ओके, सो इमेज कहाँ है अभी? इमेज थर्टी सेंटीमीटर पे है, ये थर्टी सेंटीमीटर है। सो इमेज डिस्टेंस है thirty centimetre. So optical centre से इमेज you thirty है, तो यू क्या होगा? नेगेटिव होगा। एफ क्या होगा? पॉजिटिव होगा। यहाँ पे U minus thirty, F plus ten. Okay, so यहाँ पे इमेज कहाँ बनेगा? ऑब्जेक्ट थर्टी सेंटीमीटर पे है, तो इमेज
কই এই জন্য কিছু কিছু কই না প্রকাশ করি তুমি কোনো কিছু বেশি কিছু কও না।
এইভাবে यहाँ पे होगा। Okay, F two and two F two के बीच में होगा।
এই জন্যই কই দেখি না
ओके, सो ये है
আদা চা করে
भी, भी पॉजिटिव आना चाहिए।
আমি
सो अभी अगर हम लेंस फार्मूला से यूज करते हैं,
গেঞ্জি টেঞ্জি খুললে আসার সময় আবার
equal to one by V, U कितना है? You minus thirty, तो ये प्लस होगा, यू है माइनस थर्टी तो माइनस माइनस प्लस, और एफ है plus ten. Okay, so one by V equal to minus one by ten, one by thirty equal to thirty three minus one equal to two by thirty. So V equal to fifteen centimetre. Okay, so V positive आया। सो ये जो v है ये फिफ्टीन सेंटीमीटर है, u है माइनस थर्टी और f है प्लस टेन। ओके, ये ऐसा आया। अभी इस प्रॉब्लम में और पता है कि इमेज साइज कितना है, ऑब्जेक्ट साइज अगर थ्री, थ्री सेंटीमीटर है, सो इसीलिए हमको और एक फॉर्मूला जानना पड़ेगा। ये है मैग्निफिकेशन, ये है image size divided by object size. Okay, is equal to image distance divided by object distance होता है। ओके, सो यहाँ पे image size divided by object size equal to image distance, v is equal to क्या है प्लस फिफ्टीन और u is equal to क्या है minus thirty. Okay, so minus one by two. Okay, so minus one by two है। सो अभी इमेज साइज क्या दिया, ऑब्जेक्ट साइज क्या दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट साइज दिया हुआ है plus three centimetre minus half. So image size है minus three by two centimetre. Okay, ये निगेटिव होगा इमेज साइज। ऑब्जेक्ट साइज क्या है? प्लस थ्री सेंटीमीटर था, object size plus three centimetre, तो image size minus three by two centimetre, क्योंकि magnification one by two minus one by two है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैग्निफिकेशन नेगेटिव है। सो नेगेटिव कब आता है? जब रियल इमेज बनता है और इन्वर्टेड इमेज बनता है। यहाँ पे इन्वर्टेड इमेज बना और रियल इमेज बना। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो डिमिनिश्ड इमेज है। डिमिनिश्ड मतलब ऑब्जेक्ट साइज से इमेज साइज छोटा है, तो object size three centimetre, image size minus three by two, उसका आधा है। ओके, जैसे टू एफ वन के बियॉन्ड में अगर ऑब्जेक्ट रहा तो image F two and two F two के बीच में होता है। ओके,
আসেই না।
सो
দাদা ডাকছিল, মা ডাকছে।
ये एक इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम्स है, ये इसको ऐसे सॉल्व किया जा सकता है। इस तरह से लेंस का न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। सो, अगर वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनता है तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव होता है, और रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनता है तो मैग्निफिकेशन नेगेटिव होता है। ओके, यहाँ पे रियल इमेज है तो मैग्निफिकेशन नेगेटिव है, और वर्चुअल और इरेक्ट होता है तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव होता है, क्योंकि अपवर्ड्स डायरेक्शन में होता है प्रिंसिपल एक्सिस का ऑब्जेक्ट और इमेज बोथ अपवर्ड्स डायरेक्शन में होता है। ओके, सो अगर ये ऑब्जेक्ट साइज है प्लस थ्री सेंटीमीटर और इमेज साइज है minus three by two centimetre. Okay, ये इमेज साइज नेगेटिव है। Thank you.